नमस्कार दोस्तों, मैं अंजना Anjanangan चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। दोस्तों, ये जो सुंदर सा गुलाब देख रहे हैं आप, ये है ब्लैक लेडी और ये बहुत ही प्यारा ब्लूम होता है इसका। और ये है वेडिंग बेल, ये भी बहुत ही प्यारा ब्लूम करता है। ये दोनों ही एच टी वैरायटी के रोज़ हैं, यानी कि हाइब्रिड टी है और इनका साइज़ जो है वो बड़ा होता है और काफ़ी दिनों तक ये गार्डन में अपनी खूबसूरती बिखेरते रहते हैं। इनके साइज़ का अंदाज़ा आप लगा सकते हैं और देखिए कितना प्यारा है ये। और ये ब्लैक लेडी, इसका साइज़ भी देखिए कितना बड़ा है और बहुत ही खूबसूरत है और इसमें खुशबू भी है। मैंने प्रूनिंग वाले वीडियो में आपसे कहा था कि एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगी सीड्स grown रोज़ प्लांट का, तो इस वीडियो में मैं आपको अपने सीड्स grown रोज़ प्लांट दिखाने वाली हूँ। तो ये रहे दोस्तों मेरे सीड्स grown रोज़ प्लांट। कुछ प्लांट्स की जो ग्रोथ है बहुत अच्छी हो गई है, लगभग ढाई फीट की, और कुछ अभी छोटे हैं। और ये देखिए एक फ्लावर में लीव्स आ गए हैं, इस दूसरे वाले में भी देखिए आ गया है। कुछ प्लांट्स जिनकी ग्रोथ अच्छी हुई है उसका रीज़न क्या है कि उनको मैंने सेपरेट पॉट दे दिया हुआ है और कुछ में मैंने दो प्लांट लगे हुए हैं, तो इस वजह से उनकी हाइट थोड़ी कम रह गई है। ये वे प्लांट्स हैं जो बहुत लास्ट में जाके जर्मिनेट हुए थे, जो गर्मियों में, तो मैंने उसको सेपरेट इसलिए नहीं किया कि कहीं ये रीज़न ना हो जाए कि वो प्लांट ख़राब हो जाए। प्लांट्स की जो एज है वो 11 महीनों की है। और ये देखिए कुछ प्लांट्स तो बहुत हेल्दी भी हैं और ग्रोथ बहुत तेज़ी से हो रही है। कलर मैं बताऊं तो मोस्टली प्लांट पिंक शेड में आए हुए हैं, उनकी फ्लावरिंग जो है पिंक शेड में आ रही है। और एक जो है वो थोड़ा डिफरेंट है, वो मैं अभी दिखाऊंगी आपको। और ये देखिए जैसे ही अक्टूबर का मंथ आया ना तो इसमें ग्रोथ बहुत अच्छी होने लगी और उसके बाद से ही मैं इनमें फर्टिलाइज़र दे रही हूँ। फर्टिलाइज़र मैं इनमें बारह इकसठ एन पी के और उन्नीस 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 N P K alternate seven days पे मैं दे रही हूँ। और मैंने अभी अभी इसमें ह्यूमिक एसिड का भी दिया है वन पिंच। ये जो पॉट है ना मेरा एट इंच का है और देखिए प्लांट की ग्रोथ कितनी अच्छी हुई है। मोस्टली तो पिंक कलर के आए हैं जैसा कि मैंने बोला, और पिंक शेड भी थोड़ा थोड़ा डिफरेंट है और पेटल्स का फॉर्म भी। और एक जो है वो है ये पीच कलर का, वो मुझे बहुत प्यारा लगा। और ये वही है पॉट।
इस प्लांट की ग्रोथ भी जो है ना सबसे ज़्यादा है, लगभग ढाई फीट का इसका हाइट हो चुका है। और जब भी फ्लावर खिलता है मैं उसे कट कर देती हूँ और इसमें ये कलर निकलता है फ्लावर का। और ये देखिए, ये है देसी रोज का। देसी रोज का पॉट मैंने अलग रखा था और उसमें ये वाला है, बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग करता है और ये पूरे ग्यारह महीने इसमें फ्लावरिंग होती रही है। और देखिए बहुत सारे बर्ड्स भी आए हुए हैं। फ्लावर थोड़े छोटे हैं बट कलर इसका बहुत ही ब्राइट है। इसमें एक और भी प्लांट है साथ में और मुझे नहीं पता कि ये देसी वाला है क्या दूसरा जो है इंग्लिश वाला अदर कोई कलर हो सकता है, पिंक और पीच कलर से अलग, तो वो तो जब खिलेगा जब ही पता चलेगा। आइए आपको एक साथ सारे प्लांट्स दिखाती हूँ। और ये रहे मेरे सारे प्लांट्स। आप भी सीड्स से उगा सकते हैं। बहुत सारे व्यूवर्स पूछते हैं कि मैंने सीड्स कहाँ से लिए थे, तो मैंने लोकल प्लेस से ही लिया था। आप भी ट्राई कर सकते हैं। जो ऑरेंज वाला जो फ्रूट हो जाता है ना, जो बिल्कुल अब ड्राई होने के सिचुएशन में हो जाता है, उससे आप ट्राई करें। एक डिटेल वीडियो है कि मैंने कैसे सीड्स से ग्रो किया, तो उसका लिंक मैं डाल दूँगी डिस्क्रिप्शन में, आप देख लेना। और होप करती हूँ कि जो दो तीन प्लांट अभी ब्लूम नहीं किए हैं वो अदर कलर हो, और जो जो सेपरेट नहीं किया है प्लांट को, मतलब जिसमें एक ही प्लॉट में दो दो प्लांट हैं छोटे छोटे, उनको इस विंटर में सेपरेट कर लूँगी और इसमें रेगुलर फर्टिलाइज़र वगैरह दूँगी, जिससे उसकी ग्रोथ गर्मी आने से पहले अच्छी हो जाए। वैसे बहुत सारी ब्रांचेज फूट रही हैं, तो होप करती हूँ कि नेक्स्ट सीज़न इसमें बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग होगी। और इस सीज़न भी बताऊँ मैं, पूरे गर्मी में भी कंटिन्यू इन सब में ब्लूमिंग होती ही रही है। मुझे ब्लूम्स नहीं लेना था जिससे कि प्लांट और हेल्दी होता, बट वो फ्लावर का लालच होता है ना कि कौन सा कलर है देखूँ ऐसे करके। तो दोस्तों ये रहा सीड्स grown रोज प्लांट। आप भी सीड्स से उगा सकते हैं। अगर आप ऑनलाइन मंगाते हैं तो पहले अच्छे से जांच ले, परख ले, नहीं तो ऐसे अट्रैक्टिव रोजेस दिखाए जाते हैं जो एक्चुअल में होते ही नहीं हैं और उनके सीड्स आपको बताकर भेजे जाते हैं, यानी कि फ्रॉड होता है आपके साथ। या तो वे सीड्स जर्मिनेट नहीं होते हैं या कई बार वो अदर प्लांट्स के होते हैं। और ये रहा मेरा एप्पल बेर का बहुत ही छोटा प्लांट है, लेकिन फ्रूटिंग इसमें हुई है। देखते हैं कितने मैच्योर हो पाते हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर भी करें। अगर वीडियो से रिलेटेड कोई आपके पास कमेंट हो तो कमेंट्स बॉक्स में लिख सकते हैं। और जो दर्शक नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।